ओके, आज की वीडियो में आपको क्लैश स्क्वाड रैंक्ड में रैंक पुश करने के लिए तीन अलग अलग कैरेक्टर कॉम्बिनेशंस बताने वाला हूँ। ये जो तीनों कैरेक्टर कॉम्बिनेशंस है ना बहुत ही ज्यादा बढ़िया रैंक पुश करने के लिए। तो अगर आप रैंक पुश करने के लिए इन कैरेक्टर कॉम्बिनेशंस के बारे में जानना चाहते हो तो इस वीडियो को पूरे लास्ट तक जरूर देखना। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। ओके, तो हमारा जो सबसे पहला कैरेक्टर कॉम्बिनेशन है वो है हेडशॉट कॉम्बिनेशन। यानी कि अगर आप इस कैरेक्टर कॉम्बिनेशन का यूज करके गेम प्ले करते हो तो आप काफी आसानी से एनिमीज को हेडशॉट मार पाओगे। देखो एनिमीज को आसानी से वन टैप हेडशॉट या फिर ड्रैग हेडशॉट मारने के लिए आपको वुकोंग से बढ़िया कैरेक्टर नहीं मिलेगा। देखो किसी भी एनिमी को हेडशॉट मारने के लिए सबसे ज्यादा जरूरी चीज होती है एम एडजस्टमेंट। अगर आपको एम एडजस्ट करने के लिए इनफ टाइम मिल जाता है ना तो आप काफी आसानी से एनिमीज को हेडशॉट मार पाओगे। तो वुकोंग आपको इस चीज में काफी ज्यादा मदद करता है। जैसे ही आप घास बनते हो ना तो आपके सामने जो भी एनिमीज होते हैं ना तो उनपे आप अपने एम को काफी अच्छी तरह से एडजस्ट करके उन्हें हेडशॉट मार सकते हो। एंड इस कैरेक्टर की जो सबसे बड़ी खासियत है, जैसे ही आप किसी एनिमी को नॉक करते हो ना तो आपका वुकोंग फिर से रिचार्ज हो जाता है। यानी कि मान के चलो अगर आपके सामने तीन बंदे हैं ना तो जैसे ही आप एक बंदे को फिनिश करते हो ना तो आपका वुकोंग फिर से रिचार्ज हो जाएगा। फिर आप वापस वुकोंग बन के दूसरे बंदे को फिनिश कर सकते हो। एंड जो आप दूसरे बंदे को मारोगे तो आपका वुकोंग फिर से रिचार्ज हो जाएगा। फिर आप तीसरे बंदे को भी काफी आसानी से फिनिश कर सकते हो। एंड इसी की वजह से वन वी थ्री या फिर वन वी फोर सिचुएशन को भी निकालना काफी ज्यादा ईजी हो जाता है अगर आपके पास वुकोंग कैरेक्टर होता है तो। अब इसके बाद बात करें इस कॉम्बिनेशन के तीनों पैसिव कैरेक्टर्स के बारे में, तो सबसे पहले स्लॉट में आपको एक ऐसे कैरेक्टर का यूज करना है जिससे कि आपका एक्यूरेसी काफी ज्यादा बढ़ जाए। हेडशॉट मारने के लिए एक्यूरेसी काफी ज्यादा मैटर करती है। जितना बढ़िया आपका एक्यूरेसी होता है ना उतना आसानी से आप एनिमीज को हेडशॉट मार पाओगे। तो एक्यूरेसी बढ़ाने के लिए आपको यूज करना है डीबी कैरेक्टर का स्किल। अगर आप डीबी कैरेक्टर को लेकर एनिमीज पे फायर करते हो ना तो फायर करते टाइम आपका एक्यूरेसी सिक्सटी परसेंट बढ़ जाता है। यानी कि आप इमेजिन कर सकते हो जो आपका एक्यूरेसी सिक्सटी परसेंट बढ़ जाएगा तो आप कितना आसानी से एनिमीज को हेडशॉट मार पाओगे। एंड डीबी आपका एक्यूरेसी बढ़ाने के साथ साथ आपका मूवमेंट स्पीड भी वहां पे थर्टी परसेंट ज्यादा बढ़ा देती है। तो यहाँ पर आपको एक कैरेक्टर में ही डबल एडवांटेज मिल रहा है, तो इसे आपको जरूर से यूज करना है। अब इसके बाद आपको सेकंड स्लॉट में एक ऐसे कैरेक्टर का यूज करना है जिसकी वजह से आपका रेट ऑफ फायर बढ़ जाए। ड्रैग हेडशॉट मारने के टाइम गन का रेट ऑफ फायर काफी ज्यादा मैटर करता है, तो रेट ऑफ फायर बढ़ाने के लिए आपको यूज करना है लूना कैरेक्टर का स्किल। लूना कैरेक्टर की वजह से आपका गन का रेट ऑफ फायर एट परसेंट ज्यादा बढ़ जाता है, जिसकी वजह से आप काफी आसानी से एनिमीज को हेडशॉट मार सकते हो। एंड जब आपका फाइट खत्म हो जाता है ना तो आपका गन का जो रेट ऑफ फायर बढ़ा है ना उसका फिफ्टीन परसेंट आपका मूवमेंट स्पीड में कन्वर्ट हो जाता है। लूना का यूज आपको तब करना है जो आप राइफल या फिर एसएमजी वाले गन्स चलाते हो। यानी कि अगर आप ज्यादा ड्रैग हेडशॉट मारने को प्रेफर करते हो तो अब वहां पे आपको लूना कैरेक्टर का यूज करना है। अब अगर आप ज्यादातर वन टैप मारने की सोचते हो ना तो वहां पर आपको लूना की जगह पे यूज करना है राफेल कैरेक्टर का स्किल। राफेल कैरेक्टर का जो आप यूज करते हो ना तो आपके marksman rifle and sniper guns में ऑटोमेटिकली साइलेंसर लग जाता है। तो वन टैप मारने के लिए वुडपेकर एसवीडी जैसे मार्क्समैन राइफल का ही यूज होता है। यानी कि जो आप राफेल को लेकर मार्क्समैन राइफल का यूज करोगे ना तो एनिमी को पता ही नहीं चलेगा कि उसे डैमेज कहाँ से पड़ रहा है। कई बार हमारे गन का पहला बुलेट या तो एनिमीज के बॉडी पे हिट करता है या फिर वो मिस कर जाता है। तो यहाँ पर अगर आपके पास राफेल नहीं होता है ना तो एनिमीज को आपका लोकेशन पता चल जाएगा एंड वो अपना पोजीशन चेंज कर लेंगे। तो इसीलिए आपको राफेल का यूज करना है। अगर आपका पहला बुलेट मिस भी हो जाता है ना तो एनिमी को आपका लोकेशन पता नहीं चलेगा एंड फिर आप दूसरी बार में काफी आसानी से उसे हेडशॉट मार सकते हो।
अब इस कॉम्बिनेशन की थर्ड स्लॉट में आपको एक ऐसे कैरेक्टर का यूज़ करना है जिसकी वजह से आपका हेडशॉट डैमेज बढ़ जाता है, क्योंकि पिछले अपडेट में वन टैप गन्स का जो इफेक्टिव रेंज है ना हेडशॉट का, उसे घटा दिया गया। तो यहाँ पर आपको एक ऐसे कैरेक्टर का ज़रूरत पड़ेगा जिसकी वजह से आप काफ़ी आसानी से एनिमीज को एक ही गोली में हेडशॉट मार के नॉक कर पाओ। तो हेडशॉट के डैमेज को बढ़ाने के लिए आपको यूज़ करना है वुल्फ्रा कैरेक्टर का स्किल। देखो वुल्फ्रा का यूज़ करके जैसे ही आप किसी एक एनिमी को फिनिश करते हो ना तो आपकी स्पेक्टेटर लिस्ट में ऐड हो जाता है। एंड जो आपके स्पेक्टेटर लिस्ट में तीन या तीन से ज़्यादा बंदे जुड़ जाते हैं ना तो आपका हेडशॉट का डैमेज थर्टी परसेंट ज़्यादा बढ़ जाता है। एंड इस कैरेक्टर की एक और खासियत मैं आपको बताऊँ, ये आपके हेडशॉट डैमेज को थर्टी परसेंट तक बढ़ाने के साथ साथ ना अगर आपको कोई एनिमी हेडशॉट मार देते हैं ना तो ये उस टाइम पे आपको जो हेडशॉट का डैमेज पड़ रहा है ना उसे थर्टी परसेंट कम कर देता है। यानी कि समझ रहे हो, अगर आपको कोई बंदा वन टैप मार देते हैं ना तो आप वहाँ पे एक ही गोली में नॉक नहीं होंगे। एंड वहीं अगर आप किसी बंदे को वन टैप मार देते हो तो वो बंदा एक ही गोली में फिनिश हो जाएगा। और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ बीसी गेम्स के बारे में। यहाँ पे काफी सारे गेम्स हैं जिनमें प्रेडिक्शन करके आप बहुत सारे प्राइजेस जीत सकते हो। यहाँ पे मेरा फेवरेट गेम है फ्लिंको। आपको यहाँ पे सिंपल से गेम खेलना होता है एंड आप जितना ज्यादा प्रेडिक्ट कर पाओगे ना उतने ज्यादा प्राइजेस आप जीत पाओगे। और यहाँ पे आपको माइंस कॉइन फ्लिप जैसे और भी ज्यादा गेम्स मिल जाएंगे। एंड इसी के साथ आप यहाँ पे आईपीएल में भी प्रेडिक्शन करके काफी ज्यादा पैसे जीत सकते हो। तो यार वेट किस बात की है, जल्दी से जाओ गेम्स खेलो और प्राइजेस जीतो और आईपीएल के मैचेस में भी प्रेडिक्ट करो। बीसी गेम्स एक ट्रस्टेड प्लेटफॉर्म है और अगर यहाँ पे आप मेरा प्रोमो कोड यूज करते हो ना तो आपको 300 तक का एक्स्ट्रा बोनस मिलेगा। तो लिंक कमेंट बॉक्स में है, जल्दी से जाओ और ढेर सारे प्राइजेस जीतो। अब इसके बाद हमारा जो सेकंड कैरेक्टर कॉम्बिनेशन है वो है रशर्स के लिए एग्रेसिव रशिंग कॉम्बिनेशन। इस कॉम्बिनेशन के एक्टिव कैरेक्टर में आपको यूज करना है होमर कैरेक्टर का स्किल। अगर आप इस कैरेक्टर का स्किल यूज करते हो ना तो ये कैरेक्टर एक ड्रोन छोड़ता है एंड जब ये ड्रोन आपके आसपास किसी एनिमी को हिट करता है ना तो उस एनिमी का मूवमेंट स्पीड सिक्सटी परसेंट कम हो जाता है एंड इसी के साथ उसका फायरिंग रेट थर्टी फाइव परसेंट कम हो जाता है। यानी कि समझ रहे हो, रशिंग करते टाइम जब एनिमी को ड्रोन हिट करेगा ना तो वो एनिमी कुछ भी नहीं कर सकता है, ना तो वो ठीक से मूवमेंट कर पाएगा ना ही आपके ऊपर फायर कर सकता है। एंड इस चीज का एडवांटेज लेके आप काफी आसानी से उस एनिमी को फिनिश कर सकते हो। अब इसको बाद बात करें तीनों पैसिव स्किल के स्लॉट्स की, तो इसमें आपको सबसे पहले स्लॉट में यूज करना है जोटा कैरेक्टर का स्किल। जोटा कैरेक्टर एक रशर के लिए मस्ट यूज कैरेक्टर है, क्योंकि जैसे ही आप किसी एक एनिमी को नॉक करते हो ना तो वहां पर आपका ट्वेंटी परसेंट एचपी रिकवर हो जाता है। यानी कि किसी एक एनिमी को नॉक करने के साथ ही आपको वहां पे लगभग फोर्टी का एचपी मिल जाता है, जो कि उस टाइम पे आपको काफी ज्यादा हेल्प करता है। जो आपको रशिंग करते टाइम डैमेज पड़ जाता है तो वहां पर जैसे ही आप किसी एक एनिमी को नॉक करते हो ना तो आपका वहां पे एचपी रिकवर हो जाएगा। अब इसी के साथ साथ अगर आप किसी एनिमी को सिर्फ डैमेज भी कर देते हो ना तो वहां पर भी आपको जोटा थोड़ा बहुत एचपी दे देता है। अब इसके बाद आपको सेकंड स्लॉट में यूज करना है हयाटो का स्किल। हयाटो आपको उस टाइम पे हेल्प करता है जब आपको एनिमी डैमेज कर देते हैं। डैमेज हो जाने के बाद जब आप एनिमीज पे फायर करोगे ना तो उस एनिमी को ज्यादा डैमेज पड़ेगा, क्योंकि हयाटो की वजह से सामने वाले एनिमीज का वेस्टर्न हेलमेट काफी जल्दी डैमेज हो जाता है। अब अगर आपका हयाटो अवेकन है ना तो ये आपके फ्रंटल डैमेज को कम कर देता है, यानी कि अगर आपके ऊपर कोई एनिमी सामने से फायर करता है ना तो वहां पर आपको कम डैमेज पड़ेगा। अब इसको तो आपको थर्ड स्लॉट में या तो लूना का यूज करना है या फिर आपको दशा का यूज करना है। ये दोनों कैरेक्टर्स आपके गन का rate of fire and movement speed काफी ज्यादा बढ़ा देते हैं। लूना आपको उस टाइम पे हेल्प करता है जब आप एनिमीज पे फायर करते हो।
इसकी स्किल के बारे में मैंने आपको पूरी अच्छी तरह से बता दिया है। अब ये जो दशा है ना, इसका स्किल का फ़ायदा आपको उस टाइम पे मिलता है जब आप किसी एनिमी को नॉक करते हो। जैसे ही आप किसी एक एनिमी को नॉक करोगे ना तो सिक्स सेकंड्स के लिए आपका गन का रेट ऑफ़ फायर एटीन परसेंट ज़्यादा बढ़ जाएगा एंड इसी के साथ आपका मूवमेंट स्पीड ट्वेल्व परसेंट ज़्यादा बढ़ जाएगा। यानी कि समझ रहे हो, एक एनिमी को फिनिश करने के बाद अगर वहाँ पे और भी ज़्यादा एनिमीज होते हैं ना तो उन्हें भी आप काफ़ी आसानी से चुटकियों में खत्म कर सकते हो। क्योंकि यार वहाँ पर आपके पास काफ़ी ज़्यादा movement speed and rate of fire होगा, जिसकी वजह से आप काफ़ी अच्छा खासा मूवमेंट दिखा के उन्हें खत्म कर सकते हो। अब इसके बाद हमारा जो थर्ड कैरेक्टर कॉम्बिनेशन है, वो है एक बैलेंस कैरेक्टर कॉम्बिनेशन एंड ये खासकर उन लोगों के लिए जो कि ज़्यादातर रैंडम प्लेयर्स के साथ रैंक पुश करते हैं। तो इस कॉम्बिनेशन के एक्टिव कैरेक्टर में आपको यूज़ करना है वुकोंग कैरेक्टर का स्किल वुकोंग कैरेक्टर के बारे में मैंने आपको पूरी अच्छी तरह से बता दिया है कि आपको कितना ज़्यादा हेल्प करता है जब आपके सामने वन वी थ्री या फिर वन वी फोर का सिचुएशन होता है। एंड आपको तो पता है कि रैंडम्स के साथ खेलते खेलते आपके साथ कितना ज़्यादा वन वी थ्री या फिर वन वी फोर का सिचुएशन आता है। तो इसीलिए आपको एक्टिव स्किल में वुकोंग कैरेक्टर का ही यूज़ करना है। अब इसको जो तीन पैसिव कैरेक्टर्स के स्लॉट है ना, इसमें आपको फ़र्स्ट टू स्लॉट में यूज़ करना है हयाटो एंड जूटा का स्किल एंड जो लास्ट स्लॉट है ना, इसमें आपको यूज़ करना है जे विप्स कैरेक्टर का स्किल अगर आप इस कैरेक्टर का यूज़ करते हो ना तो आपको हर एक राउंड के स्टार्टिंग में एक मशरूम ले लेना है, जिससे कि आपको हंड्रेड ईपी मिल जाए। जब आपके पास ईपी होता है ना तो आपको बहुत ज़्यादा एनिमी से प्रोटेक्ट करता है, क्योंकि इसकी वजह से ना आपको ट्वेल्व परसेंट कम डैमेज पड़ता है। जैसे कि यहाँ पे देखा मेरे को एनिमीज कितना ज़्यादा डैमेज देता है बट यहाँ पे मैं जे की वजह से नॉक नहीं होता हूँ। अगर सामने वाला एनिमीज एम आई यूज़ कर रहा है ना तो दो गोली मारने के बाद भी आप वहाँ पे जे की वजह से नॉक नहीं होंगे। जे आपको बचाने के साथ साथ आपके टीममेट्स को भी बचाता है। अगर आपके ट्वेल्व मीटर के रेडियस में आपका कोई टीममेट होता है ना तो इस कैरेक्टर का फ़ायदा उसको भी मिलेगा। तो यार ये थे तीन कैरेक्टर कॉम्बिनेशन जिसे अगर आप यूज़ करते हो सीएस में रैंक पुश करते टाइम तो आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे। अब अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे एक लाइक ज़रूर कर देना एंड अगर आप हमारे चैनल पर नहीं तो इसे सब्सक्राइब भी कर लेना। तो तब तक के लिए बाय मिलते हैं एक और वीडियो में।